शे महिने से भी लंबे समय से टीम इंडिया से बाहर चल रहे तेज गेदवाद जस्प्रीद बुम्रा हाल ही में मुंबा इंडियास की खेमे में नज़र आए जिससे फैंस के मन में ये सवाल उड़ गया है कि क्या बुम्रा इस आईपियल में मुंबा इंडियास की तरब से खेलती नज़र आएंगे बुम्रा इससे पहले आखरी बार मैदान में सितंबर 2022 में दिखाए दिये थे दरसर जस्परीद बुम्रा रविवार को वीमेंस प्रीमियम लीग के हुए फानल मुकाबले में मुंबा इंडियास की महिला टीम को सपोर्ट करने स्टेडियम में मौजूद थे बुम्रा इंडियास के पाकिक लडियों के साथ इस्टेडियम में थे इस दोरान जैसे ही फैंस को उनकी जलक मिल गई उनकी खूशी का ठिकाना न रहा अब सवाल यह है कि क्या बुम्रा आईपेल में खेलेंगे तो ऐसा नहीं है उन्होंने हाल ही में न्यूजी लेंड में पीट की सर्जिरी कराई है सर्जिरी के बाद डॉक्टर्स ने उन्हें अराम करने की सलाह दी है वह एशिया कप या वर्ल कप से पहले क्रिकेट खेलती नजर नहीं आएंगे आखरी बार बुम्रा ने 25 सितंबर 2022 को औस्टिले खिलाग गेदवाजी की थी इस दोरान ही वह चुटिल हो गए थे वही मुम्बाइ इंडियंस की मैच की बात की जाये तो मुम्बाइ इंडियंस अपने आईपेल 2023 अबियान की शुरुआ दो अप्रेल को रोच लेंजर्स बैंगलोर के खिलाप मैच से करेगी यह मैच बैंगलोरू के एम चिन्नर सौमी स्टेडियम में खेला जाएगा बता दे कि मुम्बाइ इंडियंस की टीम आईपेल तिहास की सबसे सफ़ल टीम है रोही शर्म की कप्तानी में मुम्बाइ ने पांच बर आईपेल का खिताब अपने नाम किया है हाला कि पिछला सीजन मुम्बाइ के लिए बेहदी खराप रहा था